नमस्कार दोस्तों, HAMARA BIHAR में आपका स्वागत है। आज है दोस्तों 25 अप्रैल 2020 और 25 अप्रैल 2020 से जितने भी CURRENT AFFAIRS के क्वेश्चन हैं जो बिहार से जुड़े हुए हैं उसका आज हम डिस्कस करेंगे। और दोस्तों इस वीडियो का पीडीएफ भी आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं हमारे टेलीग्राम चैनल से। और टेलीग्राम एप्लीकेशन में सर्च कीजिए HAMARA BIHAR HB और चैनल को ज्वाइन कीजिए, वहाँ पे आपको सारे दिन का पीडीएफ हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में मिल जाएगा। और दोस्तों इस वीडियो के लास्ट में मैंने रिवीजन का दो क्वेश्चन रखा है जिसका आंसर आप लोगों को कमेंट बॉक्स में देना है, तो वीडियो लास्ट तक जरूर देखिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों आज का पहला क्वेश्चन है, हाल ही में रामधारी सिंह दिनकर जी का पुण्यतिथि कब मनाया गया है? तो रामधारी सिंह दिनकर जी का पुण्यतिथि मनाया गया है 24 अप्रैल के दिन, ये ऑप्शन इसका सही हो गया। और दोस्तों दिनकर जी का जन्म 23 सितंबर 1908 को बिहार के बेगूसराय जिला के सिमरिया गांव में हुआ था। और 1959 में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के द्वारा पद्म विभूषण सम्मान से भी सम्मानित किए गए थे रामधारी सिंह दिनकर जी। और उनकी पुस्तक संस्कृत के चार अध्याय के लिए 1959 में साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया गया था उनको। और साथ ही उर्वशी के लिए 1972 में भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार प्रदान किया गया। उन्नीस सौ बावन में जब भारत की प्रथम संसद का निर्माण हुआ तो उन्हें राज्यसभा का सदस्य चुना गया और 24 अप्रैल 1974 को उनकी मृत्यु हो गई। अब दोस्तों इनका जन्म हुआ था बेगूसराय जिला में, तो चलिए बेगूसराय जिला के बारे में कुछ जानते हैं। तो दोस्तों ये आ गया बिहार का मैप और ये रहा आपका बेगूसराय जिला। बेगूसराय जिला का सीमा और किस किस जिला से सटा हुआ है तो देखिए समस्तीपुर है, खगड़िया है, मुंगेर है, लखीसराय है और पटना है। ठीक है, अब दोस्तों नाम आया है बेगूसराय का, तो चलिए इसके बारे में कुछ जानते हैं। तो दोस्तों बेगूसराय जिला का जो स्थापना हुआ है उन्नीस सौ बहत्तर में हुआ है। बेगूसराय जिला का मुख्यालय बेगूसराय में है और बेगूसराय जिला जो है दोस्तों ये मुंगेर प्रमंडल के अंतर्गत आता है। और मुंगेर प्रमंडल के अंतर्गत राज्य का छह जिला आता है, मुंगेर, जमुई, खगड़िया, लखीसराय, बेगूसराय और शेखपुरा। और बेगूसराय का प्रमुख फसल गेहूं, मिर्च और मक्का है। और कांबर झील एशिया के सबसे बड़ी मीठे पानी की झीलों में से एक है जो कि बेगूसराय में ही है और यह पक्षी अभ्यारण्य के रूप में ही प्रसिद्ध है। बेगूसराय हमारे राष्ट्रकवि रामधारी सिंह दिनकर जी का जन्मभूमि है। बेगूसराय बिहार के औद्योगिक नगर के रूप में भी जाना जाता है। यहाँ मुख्य रूप से तीन बड़े उद्योग हैं। कौन कौन से हैं? तो Indian oil corporation limited, Barauni तेल शोधक कारखाना और बरौनी थर्मल पावर स्टेशन जिसको अब एनटीपीसी कहा जाता है। और हिंदुस्तान यूरिया रसायन लिमिटेड HURL यहाँ पे निर्माणाधीन है। और बेगूसराय जिला के बरौनी में बिहार के सबसे बड़ा उर्वरक उपक्रम है जिसका स्थापना उन्नीस सौ छिहत्तर में हुआ था।
अगला क्वेश्चन है, राज्य में मास्क नहीं लगाने वाले लोगों को किस कानून के तहत दंडित किया जाएगा? तो राज्य में मास्क नहीं लगाने वाले लोगों को महामारी कानून के तहत दंडित किया जाएगा। सी ऑप्शन इसका सही हो गया। और बिना मास्क पकड़े जाने पर जेल व आर्थिक दंड दोनों का प्रावधान किया गया है। अगला क्वेश्चन है, राज्य के किस पंचायत को राष्ट्रीय पुरस्कार के लिए चुना गया है? तो राज्य के दो पंचायत को, यानी बिहार के दो पंचायत को राष्ट्रीय पुरस्कार के लिए चुना गया है। तो कौन कौन सा है? तो कटुम्बा ग्राम पंचायत और मोतीपुर ग्राम पंचायत। तो सी ऑप्शन इसका सही हो गया, उपयुक्त दोनों। तो अब चलिए दोनों पंचायत के बारे में जानते हैं। तो कुटुम्बा ग्राम पंचायत जो है ये औरंगाबाद जिला में है, ठीक है। और औरंगाबाद जिला के कुटुम्बा ग्राम पंचायत को चाइल्ड फ्रेंडली ग्राम सभा पुरस्कार के लिए चुना गया है। इस पंचायत की मुखिया कुमारी सावित्री सिंह मुखिया बनने से पहले ही बच्चों को मुफ्त शिक्षा देती आ रही है तथा मुखिया बनने के बाद भी नियमित पंचायत भवन में बच्चों की कक्षा लगाती आ रही है। इसी कारण कुटुम्बा को चाइल्ड फ्रेंडली ग्राम सभा पुरस्कार के लिए चुना गया है। और एक है दोस्तों मोतीपुर पंचायत। तो समस्तीपुर जिला के मोतीपुर पंचायत को नानाजी देशमुख राष्ट्रीय गौरव ग्राम सभा पुरस्कार 2020 के लिए चुना गया है। ग्राम पंचायत की मुखिया प्रेमा देवी ने ऑनलाइन पार्टीशन को बढ़ावा दिया है, यानी ऑनलाइन इंटरनेट के यूजेज को बढ़ावा दिया है। और दोस्तों इसीलिए पंचायत, इस पंचायत को नानाजी देशमुख राष्ट्रीय गौरव ग्राम सभा पुरस्कार 2020 के लिए चुना गया है। और ये जो दोस्तों मोतीपुर पंचायत है, तो हाल ही में मोतीपुर पंचायत को केंद्र सरकार ने राष्ट्रीय पंचायत पुरस्कार से भी सम्मानित किया है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस कब मनाया गया है? तो राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस मनाया गया है 24 अप्रैल के दिन। सी ऑप्शन इसका सही हो गया, ठीक है। 24 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे को संविधान के तिहत्तरवां संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बिरानवे के माध्यम से पंचायती राज संस्थाओं को संवैधानिक दर्जा हासिल हुआ था। और 2010 में प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह ने 24 अप्रैल को पंचायती राज दिवस की घोषणा की थी। प्रथम बार तत्कालिक प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू द्वारा राजस्थान के नागौर जिले के बगदरी गांव में 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को पंचायती राज व्यवस्था लागू किया गया था। और भारतीय संविधान के अनुच्छेद 40 में राज्य को पंचायतों के गठन का निर्देश दिया गया है और बिहार में पंचायती राज 2006 में लागू हुआ है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य का लोक सेवा आयोग ऑनलाइन इंटरव्यू लेने वाला देश का पहला आयोग बना है, बनेगा, ठीक है। तो यह बना है बिहार का, यानी अपना BPSC, ये ऑप्शन इसका सही हो गया। और दोस्तों देश के कई आयोग भी इस पहल में रुचि दिखा रहे हैं, ठीक है। और एक्सपर्ट जो होंगे वो घर बैठे लेंगे इंटरव्यू और अपने ही जिलों में साक्षात्कार दे सकेंगे अभ्यर्थी। इससे लाखों रुपए की बचत होगी और विशेषज्ञों विशेषज्ञों का दायरा भी बढ़ेगा। और वर्तमान में बिहार लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष श्री शिशिर कुमार सिन्हा जी हैं और बिहार लोक सेवा आयोग के प्रथम अध्यक्ष थे राम राजन धारी सिन्हा, ठीक है। और भारतीय संविधान के अनुच्छेद 315 के तहत संघ तथा राज्य लोक सेवा आयोग बनाया जाता है, यानी गठन किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, राज्य सरकार ने पल्स पोलियो अभियान के तर्ज पर कितने जिलों में डोर टू डोर स्क्रीनिंग का आदेश दिया है? तो राज्य सरकार ने सभी जिलों में दे दिया आदेश, ठीक है, सभी जिलों के लिए स्क्रीनिंग के लिए आदेश दे दिया है। तो बी ऑप्शन इसका सही हो गया, अड़तीस अड़तीस जिला में। तो पहले उसी जिले का स्क्रीनिंग करने का ऑर्डर दिया गया था जहां पर कोरोना का संक्रमण पाया गया था, लेकिन बढ़ते संक्रमण को देखते हुए सभी जिलों में स्क्रीनिंग का आदेश दे दिया गया है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में अंग्रेजी भाषा दिवस कब मनाया गया है? तो अंग्रेजी भाषा दिवस मनाया गया है तेईस अप्रैल के दिन, ठीक है, सी ऑप्शन इसका सही हो गया। संयुक्त राष्ट्र ने 23 अप्रैल 2010 को पहली बार अंग्रेजी भाषा दिवस मनाया था और 23 अप्रैल को विश्व पुस्तक एवं कॉपीराइट दिवस भी मनाया जाता है, ठीक है। तो तेईस तेईस अप्रैल को दो दिवस हो गया, एक हो गया अंग्रेजी भाषा दिवस और एक हो गया विश्व पुस्तक एवं कॉपीराइट दिवस, ठीक है। और विश्व पुस्तक कॉपीराइट दिवस को यूनेस्को के द्वारा उन्नीस सौ पंचानवे में शुरू किया गया था और मलेशिया के कुआलालंपुर को विश्व पुस्तक एवं कॉपीराइट दिवस 2020 के लिए पुस्तक राजधानी चुना गया है। तो दोस्तों ये था इसका CURRENT AFFAIRS। चलते हैं कल के रिवीजन के तरफ। तो कल के रिवीजन का पहला क्वेश्चन था, लॉकडाउन में सड़क मार्ग के बजाय गंगा नदी के जल मार्ग से सामान ढुलाई किया जा रहा है, तो कौन सी राष्ट्रीय जलमार्ग बिहार से गुजरती है? तो राष्ट्रीय जलमार्ग संख्या एक बिहार से गुजरती है। ए सॉरी बी ऑप्शन इसका सही हो गया। और कल का दूसरा क्वेश्चन था, हाल ही में राज्य के कितने जिले में महामारी विशेषज्ञ तैनात किया गया है? तो राज्य के 22 जिलों में, सी ऑप्शन इसका सही हो गया। तो कल का क्वेश्चन का सही उत्तर हो गया बी और सी, ठीक है। आज का रिवीजन का क्वेश्चन है, बिहार राज्य उद्यानिक उत्पाद विकास योजना के तहत राज्य सरकार द्वारा कितना अनुदान दिया जा रहा है? और आज का दूसरा क्वेश्चन है, बिहार के किस जिला के मेडिकल कॉलेज में वायरल रिसर्च सेंटर एवं डायग्नोस्टिक लेबोरेटरी का निर्माण किया जाएगा? ठीक है, तो इस दोनों क्वेश्चन का आंसर आप लोगों को कमेंट बॉक्स में देना है। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही। आशा करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर ये वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा या हेल्पफुल लग रहा है तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अगर आप चैनल पर नए हैं, और वीडियो को लाइक कीजिए तथा अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर करें।
और दोस्तों इस वीडियो का अगर आप ऑडियो सुनकर रिवीजन करना चाहते हैं तो KHABARI APPLICATION पे HAMARA BIHAR channel को सब्सक्राइब कीजिए और वहाँ पे दोस्तों प्रतिदिन शाम में इस वीडियो का ऑडियो अपलोड किया जाता है, जिसे सुनकर आप रिवीजन कर सकते हैं, ठीक है। और KHABARI APPLICATION का लिंक दोस्तों डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, जहाँ पे आप लिंक पे क्लिक करके डायरेक्ट चैनल पे जा सकते हैं। और अभी तक आपने KHABARI APPLICATION download नहीं किया है तो लिंक दिए गए लिंक के थ्रू आप APPLICATION डाउनलोड भी कर सकते हैं। और दोस्तों बिहार सामान्य ज्ञान में इतिहास का दूसरा भाग का वीडियो भी आज अपलोड कर दिया गया है, ठीक है, जिसका और जिसको प्लेलिस्ट में भी ऐड कर दिया गया है। आप प्लेलिस्ट में जाकर दोनों वीडियो देख सकते हैं, भाग एक और भाग दो। और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मैं लिंक दे दूंगा उस वीडियो का, जहां से आप लोग जाकर वीडियो देख सकते हैं, ठीक है, BIHAR GK का। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।